Software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम, आज का हमारा इंट्राडे परफॉर्मेंस चेक करेंगे और आपको बताएंगे कि software में कैसे काम करते हैं। अगर आपने कभी software यूज़ नहीं किया है और आप कंटिन्यू लॉस से परेशान है share market में, तो दो मिनट का टाइम निकाल कर ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि आपके लिए ये हेल्पफुल हेल्पफुल हो सकता है, आपके लिए ये प्रॉफिटेबल हो सकता है। कोई भी इंडिकेटर हो, पहले तो हमें कंफर्म ट्रेड चाहिए, सही ट्रेड मिलता है तो हम ट्रेड करेंगे, अगर गलत ट्रेड मिला तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। software खुद आपको बताएगा कि ये ट्रेड लेना चाहिए, ये ट्रेड नहीं लेना चाहिए। दूसरी मेन बात होनी चाहिए software के अंदर कि एग्जिट आपको टाइम सर मिले। तो एशियन पेंट का चार्ट है, आज का ट्रेड बना है, सेल का signal है। सेल के पहले देखिए एक डाउन साइड एरो लगा है, मैंने उसके ऊपर राउंड किया है। अगर ये सेल के पहले ऐसा डाउन साइड एरो मिलता है तो सेल signal कंफर्म बन जाता है और डेफिनेटली नीचे आएगा। अगर सेल के पहले ऐसा एरो होता है तो ही हम सेल में काम करेंगे, अगर ऐसा एरो नहीं है तो हम सेल को इग्नोर कर देंगे, छोड़ देंगे। अभी मार्केट चल रहा है, आप चेक कर पा रहे हैं टू सेवन एट सिक्स नियर चल रहा है। अब ये हुई सेल की बात। अब तो बाई कैसे कंफर्म होता है, तो उसके पहले का बाई है वो सही ट्रेड है। क्यों सही है, क्यों कंफर्म है, उसका रीज़न ये है कि बाई के पहले यहाँ ऊपर की साइड का एक ब्लू एरो लगाया था, इसलिए ये बाई signal कंफर्म था। तो बाई के पहले ऐसा ऊपर की साइड का एरो होता है तो ही हम बाई में काम करेंगे। अगर ऐसा एरो नहीं मिलता है तो बाई के अंदर काम नहीं करेंगे, उसको इग्नोर कर देंगे। अब हमने यहाँ पर ट्रेड किया तो एग्जिट कहाँ पर करें, तो जैसे ही डाउन साइड एरो मिला हम वहाँ पर एग्जिट कर लेंगे। कोई दूसरा देखते हैं, जैसे कभी-कभी मार्केट बहुत ऊपर चला जाता है, दो दिन ऊपर रहता है, तीन दिन ऊपर रहता है, पर आपको कैसे पता चलेगा कि ये ऊपर ही रहना वाला है? आप, आप तो द-, पाँच दस पॉइंट लेकर निकल जाएंगे, पर आपको तो खुद को पता नहीं है कि कहाँ तक जाएगा, क्योंकि software आपको दिखाता नहीं है। पर ये software आपको बताएगा कि आपको होल्ड रहना है, ये ऊपर ही जाएगा। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू अशोक लेलैंड का एक चार्ट ले लेता हूँ। यहाँ पर देखिए तो एक बाई signal हमें मिला है। पहले तो हम ट्रेड करने से पहले कंफर्मेशन चेक करेंगे कि बाई के पहले ऊपर की साइड का एरो लगा है, हाँ लगा है, तो मतलब कि हम यहाँ पर ट्रेड करेंगे। आगे जाकर software ने यहाँ पर बोला कि ये ऊपर जाने वाला है, होल्ड रखिए, और सेम डे पर उसने बोल दिया कि भाई एग्जिट कर लीजिए, थोड़ा बहुत प्रॉफिट करवाकर आपको निकाल दिया। अगले दिन आपको, आपको फिर से बोला कि आप यहाँ से फिर से एंटर हो जाइए, तो मतलब कि हमें यहाँ से री एंटर करना है। अगले दिन उसने फिर से बोला कि ये और ऊपर जाने वाला है, आप होल्ड रखिए या फिर नई पोजीशन बना सकते हैं। आप इंट्राडे में करते हैं तो यहाँ नई पोजीशन बनेगी, पर अगर आप दो तीन चार दिन होल्ड करना चाहते हैं तो आपका पोजीशन यहाँ होल्ड रहेगा। दूसरे दिन, अगले दिन उसने फिर से बोला कि होल्ड रखिएगा, मार्केट ऊपर जाएगा। तो आपको अगर पोजिशनल करते हैं तो आपकी कंटिन्यू रहेगी, तो आपकी पोजीशन कंटिन्यू ही है, पर अगर इंट्राडे में करते हैं तो यहाँ से नई पोजीशन आपको ले लेनी है। अगले दिन उसने फिर से बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। आज मार्केट ओपन हुआ, फिर से आपको बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। तो अगर आपने इंट्राडे में करते हैं तो यहाँ से पोजीशन नहीं ले लेनी है। तो software के अंदर इसी तरह काम करते हैं। अगर ये ये signal को हमें डबल वेरीफाई करना है तो उसका भी मैं चेक करवा देता हूँ कि ये बाई signal है, बाई के पहले कंफर्मेशन यहाँ तो सही है, पर हम सेकंड सीट का भी वेरिफिकेशन लेते हैं तो वो कैसे होता है, बाई signal के पहले कंफर्मेशन मिला, अब सेकंड सीट में गए, सेकंड सीट में हमें चेक करना होता है। आप चेक पर कर पा रहे हैं कि ये वाइट कलर की जो लाइन है उनसे मार्केट ऊपर होना चाहिए। जब भी बाई मिले तब बाई के ऊपर यहाँ पर ये वाइट कलर की लाइन से एक कैंडल ऊपर होनी चाहिए, मतलब कि मार्केट ऊपर होनी चाहिए। दूसरा आपको ये चेक करना होता है कि यहाँ की दोनों रिबन है वो ग्रीन में होनी चाहिए। साथ में आपको ये भी चेक कर लेना है कि यहाँ जो सब राउंड है वो ग्रीन में है, यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन है, यहाँ भी ग्रीन है और यहाँ भी ग्रीन है। तो मतलब कि ये जो signal था वो दोनों सीट से वेरीफाई था। दोनों सीट से जब भी signal वेरीफाई हो जाता है तो वो बहुत पक्का ट्रेड होता है और बहुत ऊपर जाएगा, ऐसा मानना है आपको। तो आप यहाँ से लोट की क्वांटिटी भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो अगर आप ये software का डेमो देखना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और इस चैनल पर हम फ्री में डेली कुछ ना कुछ tips देते हैं फ्री में, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों, बने रहे हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। फिर से हम नया अपडेट के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।